जय महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ भले चंगे होंगे, मज़े में होंगे। दोस्तों, संसार में कई काम ऐसे होते हैं कि जो हम नहीं कर पाते हैं या उन कामों को करने के लिए जितना प्रयत्न लगता है उतना प्रयत्न हम करते हैं, लेकिन फिर भी कुछ ऐसे अड़बंगे आ जाते हैं कि वह काम नहीं हो पाते हैं। हमारी शक्ति, हमारे एफर्ट उन कामों के लिए कम पड़ जाती है, छोटी पड़ जाती है, थोड़ी लग जाती है। तो ऐसे कामों को करने के लिए व्यक्ति को किसी विशेष मदद की आवश्यकता होती है और ये जो विशेष सहायता है ये आपको किसी व्यक्ति के रूप में मिल सकती है या सामने वाला व्यक्ति जिससे आप काम करने के लिए जा रहे हैं उसी के मनोभाव में परिवर्तन आ जाए, विचारों में परिवर्तन आ जाए, तब भी आपका काम बन सकता है। कहने का तात्पर्य है कि कोई व्यक्ति, वस्तु या स्वयं वह काम ही ऐसा हो जाए कि आपको आसानी से उसको करने में सरलता रहे। तो ऐसा कोई तंत्र, ऐसा कोई उपाय किया जाए कि जिससे आप जो एफर्ट डालते हैं वो संपूर्ण हो जाए और आपका काम आसानी से निकल जाए। एक दूसरी बात कि व्यक्ति का संसार क्या होता है। व्यक्ति जिन जिन लोगों को जानता है या जिन जिन लोगों से उस व्यक्ति का वास्ता पड़ता है, काम पड़ता है, बस वही उसका संसार होता है। तो आज मैं जो उपाय बताने वाला हूं आपको, इस उपाय के जरिए आप जिस किसी भी व्यक्ति से जो काम निकलवाना चाहेंगे उसमें आप जितना एफर्ट डालेंगे, कहने का तात्पर्य है आप जो कुछ करेंगे उस काम को निकालने के लिए, तो यदि कहीं कुछ कमी बड़ी रह जाती है तो इस उपाय के बाद वह काम आपका सरलता से निकल जाएगा। तो दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचीनतम ग्रंथों में छुपे हुए कई ऐसे गूढ़ रहस्य हैं जिसके बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। तो यदि आप भी इसी तरह की जानकारी में रुचि रखते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। इससे हमारे द्वारा बनाए गए उपाय आप तक आसानी से पहुंचेंगे और तेज़ी से पहुंचेंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों बताता हूँ वह उपाय कि जिसको करने से आप जिस किसी को भी चाहेंगे अपने इशारों पे नचा पाएंगे। कहने का तात्पर्य है कि आप जिस किसी भी व्यक्ति से चाहेंगे अपना काम निकलवा पाएंगे। आपका जो कोई भी काम होगा उस काम में आपको सफलता मिलेगी। तो इसके लिए आपको करना क्या है, बहुत ही आसान उपाय है, कोई भी व्यक्ति इसको बड़ी ही आसानी से कर सकता है। लेकिन मैं काफ़ी दफ़े ऐसा कमेंट में पढ़ता हूँ कि जिसमें लिखा होता है कि ऐसा उपाय बताएं कि जिसको आप कहीं पर बैठे-बैठे ही कर ले हो जाए। तो हर उपाय इस तरह के नहीं होते हैं। यदि कोई उपाय में कुछ एफर्ट डालनी पड़ती है, यदि आपको कुछ एक्स्ट्रा चाहिए तो उन उपायों के लिए आपको कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट भी डालनी पड़ती है।
साथ ही साथ जब आप कोई उपाय करते हैं किसी व्यक्ति के लिए या वस्तु के लिए, तो वो व्यक्ति या वस्तु में भी इतना पावर होता है कि जितना पावर आप में नहीं होता है, या आप उतने पावर से उस उपाय को नहीं कर पाते हैं। तो जो परिणाम आप चाहते हैं वो परिणाम आपको कभी-कभार नहीं भी मिल पाता है, या कम मिल पाता है, या थोड़ा देर से मिलता है, लेकिन आपको रिजल्ट अवश्य मिलेगा। ये गारंटीड है, इसमें कोई शंका का स्थान नहीं है। यदि आप कोई भी उपाय न भी करें, कोई भी उपाय मत करो आप, लेकिन फिर भी यदि आप संपूर्ण मन के साथ, संपूर्ण आस्था के साथ, संपूर्ण विश्वास के साथ, संपूर्ण लगन के साथ यदि किसी काम को अपने हाथ में लेते हैं और उसमें अपना यदि सर्वस्व झोंक देते हैं, अपना तन मन धन सब लगा देते हैं, तो फिर संसार में ऐसा कोई भी काम नहीं कि जो शक्य ना हो, जो ना बन पाए। तो सबसे पहली बात यह है कि किसी भी काम को लें तो उस काम में पूरी तरह से जुट जाएं, लग जाएं, फिर कुछ आगे पीछे ना देखें। यदि वो काम इतना बड़ा है कि उसके बिना आपको नहीं चलेगा, वो काम होना ही चाहिए, वो चीज़ आपके जीवन में आनी ही चाहिए, या वह व्यक्ति आपकी बात मानना ही चाहिए, यदि वही सर्वस्व है तो फिर अपना सर्वस्व झोंक दीजिए उसके पीछे, लगा दीजिए अपना सब कुछ। और इसके बाद यदि आप कोई उपाय नहीं भी करेंगे तो भी आप जीतेंगे, आप सफल होंगे, आपकी बात बनेगी, आपको वो व्यक्ति या वस्तु अवश्य मिलेगी। ये सारी जो चीज़ें होती हैं, कोई उपाय है या कुछ ये है, ये क्या होता है, आपको एक्स्ट्रा बल प्रदान करता है। ये बल कहीं और से नहीं आता, ये बल आपके अंदर ही छुपा हुआ है। संपूर्ण संसार में जितनी भी शक्तियां हैं वो सारी ही शक्तियों का अंश आपके अंदर ऑलरेडी विद्यमान है, मौजूद है। सिर्फ आपको उसको जगाने की आवश्यकता है और कुछ भी नहीं है, और कोई चीज़ विशेष नहीं है। सिर्फ आप संपूर्ण रूप से उस पॉइंट पे लग जाइए, वो जग जाएगा और आप जो चाहते हैं आपको वो मिल जाएगा। इसमें कोई दोरा नहीं है। संदेह मत कीजिए, शंका मत कीजिए। जो भी व्यक्ति ऐसा कहता है कि मेरा ये काम नहीं हुआ या मैं ये करूँगा तो हो जाएगा, तो वहीं पर ये बात मान लीजिए कि नहीं होगा। जैसे ही आपके अंदर शंका आई कि मैं ये करूँगा तो ये हो जाएगा, वहीं पर आप पचास टका हार गए, फिफ्टी परसेंट आपने लॉस कर दिया, डिफिट, पीछे हट, हार, असफलता आपने उसी समय निर्धारित कर दिया। और जिस व्यक्ति ने ये बोला हाँ मैं ये करूँगा, मैं ये करके रहूँगा और मुझे इस काम में सफलता मिलेगी, देखता हूँ मुझे कौन रोकता है, फिर संपूर्ण संसार में कोई ऐसा नहीं, कोई ऐसी ताकत नहीं कि वो चीज़, वो व्यक्ति या वस्तु उसे ना मिले या वो उस काम में सफल ना हो। तो संपूर्ण आस्था के साथ, संपूर्ण विश्वास के साथ इस उपाय को करें, आपको अवश्य ही सफलता मिलेगी। आपको करना क्या है कि लहसुन की आपको एक कली लेनी है, छील करके एक कली लेनी है और उस कली में जिस किसी व्यक्ति से आपको काम निकालना है उस व्यक्ति का आपको नाम लिख देना है, चाहे सुई से लिखें या लकड़ी से गोद करके लिखें, लेकिन उसमें आपको ऐसे लिखना है सामने वाले व्यक्ति का नाम। जिस किसी व्यक्ति से आप चाहते हैं काम निकलवाना, उसका नाम लिख दें और उसको नीम के पेड़ के नीचे, जड़ के नीचे थोड़ा सा गड्ढा करके वहाँ दफना दे, दबा दें उस नाम को और उस पर एक पैर रख दें अपना सीधा वाला, और आपको जो काम उससे करवाना है उस काम का आप निर्धारण करें। आप सोच लें कि मैं उस व्यक्ति से यह काम करवाना चाहता हूँ या करवाना चाहती हूँ। पैर रख करके सीधा पैर उस पर रख कर खड़े हो जाएं और सोचें। आप देखेंगे कि बहुत बड़ी एक शक्ति आपके अंदर पैदा होगी जो उस जगह से आएगी, जो आपके अंदर मैंने कहा पहले से विद्यमान थी, लेकिन कुछ चीज़ें जैसे माचिस में आग विद्यमान होती है लेकिन उसको जलाने की आवश्यकता होती है, बस इसी तरीके से ये काम करेगा। नीम के पेड़ के नीचे आप ले जा कर के इसको रख दें, थोड़ा सा ज़मीन में गड्ढा खोद के इसको दबा दें और उसी जगह पर ऊपर पैर रख कर के खड़े हो जाएं और उस व्यक्ति का नाम लेकर के जो काम आपको करवाना है वह सोच करके वहाँ से आ जाएं या सीधे वहाँ जहाँ काम करने जाना है चले जाएं। आप देखेंगे कि सामने वाले व्यक्ति का मनोभाव बदल जाएगा, उसके विचार बदल जाएंगे, आपका स्वयं के भी विचार बदल जाएंगे, आपके स्वयं के अंदर भी एक अजीब, एक नया उत्साह, एक विश्वास पैदा हो जाएगा। और आप देखेंगे कि जो विश्वास इस समय के पहले तक आपके भीतर नहीं था, एक ऐसा नया विश्वास, एक नई उम्मीद आपके अंदर जन्म लेगी और आप जैसे ही वहाँ जाएंगे आपका काम निर्विघ्न पार पड़ जाएगा। इस उपाय को आप कभी भी कर सकते हैं, दिन के वक्त करना है, सूर्योदय से सूर्यास्त तक में कभी भी कर सकते हैं। सूर्यास्त के बाद इस उपाय को आप कभी भी ना करें, वरन इसका उल्टा या विपरीत फल आपको देखने को मिल सकता है। तो सूर्योदय से सूर्यास्त के मध्य करें, किसी का भी बुरा करने की पर्पज़ से इसको बिल्कुल भी ना करें। नाजायज़ किसी को फंसाने के लिए या अपनी बात मनवाने के लिए भी इसको ना करें, अन्यथा इसके दुष्परिणाम आपको देखने को मिल सकते हैं। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजिए विदा और आप लोग देखते रहिए DIVYA PRAKASH और अपने जीवन में लाभान्वित होते रहिए। धन्यवाद।